शिवसेना प्रमुख उद्धव ठाकरे के बेटे आदित्य ठाकरे मुंबई में वर्ली विधानसभा सीट से जो है चुनाव लड़ेंगे। जी हां, पार्टी के तिरपन साल के इतिहास में ऐसा पहली बार होगा कि कोई ठाकरे परिवार का सदस्य चुनावी मैदान में होगा। सूत्रों के मुताबिक आदित्य की उम्मीदवारी की घोषणा जो है आज की जा सकती है। जानकारी मिल रही है कि आदित्य तीन अक्टूबर को नामांकन जो है वो दाखिल कर सकते हैं। वहीं यह भी कहा जा रहा है कि अगर बीजेपी शिवसेना की सरकार फिर से आती है तो आदित्य जो है उप मुख्यमंत्री पद के दावेदार भी हो सकते हैं। शिवसेना प्रमुख उद्धव ठाकरे के बेटे आदित्य ठाकरे जो है इस बार चुनावी मैदान में होंगे। ऐसा पहली बार होगा तिरपन साल के इतिहास में कि ठाकरे परिवार का कोई सदस्य चुनावी मैदान में चुनाव लड़ता नजर आएगा। तो आदित्य ठाकरे ने यह डिसीजन लिया है कि वो विधानसभा चुनाव में इस बार चुनावी मैदान में ताल ठोकेंगे। शिवसेना ने आदित्य ठाकरे को चुनावी मैदान में उतारने का मन बना लिया है। दक्षिण मध्य मुंबई के वर्ली सीट से चुनाव लड़ेंगे आदित्य ठाकरे।